फ्रेंड्स, हम अपनी daily life में बहुत बार इस तरह के सेंटेंसेस बोलते हैं या फिर सुनते हैं, जैसे कि देख कर बताती हूँ, बताकर आती हूँ, पूछ कर बताती हूँ। तो फ्रेंड्स, ऐसे टाइप के सेंटेंसेस को हिंदी से इंग्लिश में कैसे ट्रांसलेट करेंगे, आज की वीडियो में हम ये समझेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, हिंदी के सेंटेंसेस को बहुत तरह से हम हिंदी में ही बोल सकते हैं, लेकिन इंग्लिश में इसकी सेंस देखी जाती है कि हम क्या सेंस में सेंटेंस बोल रहे हैं या फिर यूज़ कर रहे हैं। आइए कुछ एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे आपको बोलना है देखकर बताती हूँ, तो हिंदी में आप ये भी कह सकते हैं देखकर बता दूंगी, या फिर ये भी कह सकते हैं देखने के बाद बता दूंगी। लेकिन इंग्लिश में आप इसको बोलेंगे I tell you after watching या फिर सीइंग, या फिर आप इसको इस तरीके से बोल सकते हैं I will tell you after watching या फिर सीइंग। आपको सेंस देखनी है कि आप किस सेंस में इस सेंटेंस को यूज कर रहे हैं। बताकर आती हूँ, I will come after telling, या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हैं आई कम आफ्टर टेलिंग। पूछ कर बताती हूँ, I will tell after asking, या फिर आप ऐसे भी कह सकते हैं आई टेल आफ्टर आस्किंग। सोच कर बताती हूँ, आई टेल आफ्टर थिंकिंग, या फिर आप ऐसे भी कह सकते हैं I will tell after thinking. और फ्रेंड्स, अगर आपको बोलना है सोचकर मैं तुम्हें बताती हूँ, तब आप बोलेंगे I tell you after thinking या फिर I will tell you after thinking. अब एक सेंटेंस आपकी प्रैक्टिस के लिए आपको देती हूँ मैं, सुनकर आती हूँ। इस सेंटेंस को ट्रांसलेट करके कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और ये भी ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you, God bless you all.